अल्फा पब्लिक स्कूल इंडियन आइल पेट्रोल पम के सामने राइपुर रोड मुगेली कुर्बा के पोडी उपोडा ब्लॉग अंतरगत आने वाले बांगो इस्थित CACB पावर प्लांट बे एक ठेका ड्राइवर की दमकल वाहन के पलड जाने से मौत हो गई इस मामले में परिजनों द्वारा दमकल वाहन फिटनेस टीम के उपर लापरवाही का रोप लगाया जा रहा है कुर्बा जिले के पोडी उपोडा विकास खंडिस्ते 36 गड़ राज विद्दुत पावर जनरेशन कमपनी लिमिटेड के बांगो सैंत्र में रवीवार दोपहर साड़े तीन वजे चालक देवकुमार साहू वहां चला रहा था और अचानक गाड़ी में तक्नीकी खराबी की वज़ा से गाड़ी अने अंतरित होकर पलड गई और मौके पर ही ड्राइवर देवकुमार साहू की दर्दनाक मौत हो गई इस संबन में मिली जानकारी के अनुसार कमपनी की गाड़ी काफी पुरानी बताई जा रही है जिसका फिटनेस 2016 में ही समाप्त हो गया था उसके बावजुर भी जेपी कंस्ट्रक्शन के ठेकेदार द्वारा लापरवाही पुर्वक पुराने महन को CACB में चलाया जा रहा था है बाकी लोग आये हुए थे लेकिन वो उसका फोन इतना लगा रहा है कल भी लगा थे फोन घंटी जा रहे थे उठाई ने रहा था हो और उसके बाति आदमी आये थे उसका प्वाज़ाने नहीं आ रहा है अब लोगों कोई मदद नहीं मिल रहा है मतलब उसके आदमी को लेकर मजदूरों के जानों के साथ खिलवार कर रहे हैं जिसमें ठेकेदार की सीधी सीधी लापरवाही उजागर हो रही है और आज की घटना उसी का परिणाम है जिसमें जांजगीर जीला के पॉंडी शंकर निवासी देवकुमार साहू की दर्दनाक मौत हो गई जो करने के लले चालू कर ले जा रहता, कि गाड़ी अन्विलेंस हो के सामने जा के टक्रा आगए तक ठराने से गाड़ी पलटी हो गई है पलटी होने से ड्राइवर जो लेवकुमार उसका वहीं पर तर गंभिचोट लगने से द्लिक्किन होगाए सामय कि मौके में आज उस्क कांट डिकसेना की रिपोर्ट आर जे रमजाजर